सबसे पहले तो बोलो जय Shree ram और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आई I mean mean, उनको कह रहा हूं जो रेगुलरली वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, क्योंकि आज एक ऐसी Movie का Review मैं करने जा रहा हूं जिसके बारे में लोगों के 50-50 ओपिनियंस है। कोई अच्छा बोल रहा है, कोई बुरा, किसी को कैरेक्टर से प्रॉब्लम है तो किसी को इसके CGI और VFX से, और इन सबको दिमाग में रखकर ही मैं थिएटर गया था एंड थिएटर हाउसफुल था भाई साहब। सुबह आठ बजे का शो हाउसफुल। मैंने देखा हिंदी में थ्री डी में। तो कैसी है ये Movie, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Movie पूरे तीन घंटे की है तो इंटरवल वगैरह पकड़ के ऑलमोस्ट साढ़े तीन घंटे आपको थिएटर में बैठना है, ऐसा पकड़ के जरूर चलना। और इसका Review मैं आज पॉजिटिव्स और निगेटिव्स को ध्यान में रखकर करने वाला हूं, क्योंकि जितना हाइप इस Movie के रिलीज होने के लिए था उससे ज्यादा हाइप इस Movie की इसलिए बनी हुई थी क्योंकि आधे लोग निगेटिव बोल रहे थे और आधे पॉजिटिव। तो मैं भी उसी तरह आपको Review देने की कोशिश करता हूं। तो सबसे पहले पॉजिटिव्स। देखो, स्टोरी सबको पता है तो थिएटर में कोई भी स्टोरी देखने बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और सच कहूं तो Ramayana की स्टोरी तीन घंटे में दिखाना पॉसिबल है ही नहीं, तो पब्लिक को स्टोरी पता होने का एडवांटेज मेकर्स ने काफी अच्छे से यूटिलाइज किया है, स्टोरी को फास्ट पेस्ड रखकर। जी हाँ, Movie तीन घंटे की जरूर है लेकिन ये आपको जरा भी बोर नहीं करती, जिससे रिलेटेड है इसका दूसरा पॉजिटिव पॉइंट। ये बोर इसलिए नहीं करती क्योंकि इस फिल्म का डायरेक्शन काफी अच्छा है। इतनी बड़ी स्टोरी को प्रेजेंट करने के लिए जो प्रेजेंटेशन स्टाइल मेकर्स ने यूज किया है वो बड़े पर्दे पर सच में अच्छा लग रहा था। तीसरा पॉजिटिव पॉइंट है इसका Music. भाई साहब, मंत्रमुग्ध होना किसे कहते हैं ये इसके गाने सुनकर पता चल जाएगा। कुछ गानों से आपका दिल लग जाएगा और कुछ से आपको गूजबम्स भी आएंगे। एंड स्पेशली गानों से भी बढ़कर है इसका बीजीएम, बैकग्राउंड Music, जिसके लिए स्पेशली अजय अतुल सर को सौ तोहफों की सलामी। फोर्थ पॉजिटिव पॉइंट है इसके बैकग्राउंड्स। CGI होने के बावजूद बैकग्राउंड्स काफी रियलिस्टिक बनाए गए हैं, चाहे वो जंगल हो, पहाड़ हो, नदी नाले हो या छोटे से छोटा पेड़ पौधा, सब कुछ रियलिस्टिक लगता है। एंड पांचवा पॉजिटिव पॉइंट है Saif Ali Khan. लेकिन ये पांचवा पॉजिटिव पॉइंट सिर्फ उनकी एक्टिंग के लिए है, बाकी बात निगेटिव्स में करते हैं। और अगर आपको निगेटिव सुनना पसंद नहीं है तो आगे मत बढ़ना, इसके निगेटिव्स भी भरपूर है। सबसे पहले तो कास्टिंग, Shree ram, श्री Hanuman और लक्ष्मण, इनके अलावा सबके रोल परफेक्ट थे। हालांकि एक्टिंग वाइज सबने अच्छा काम किया है, लेकिन character wise, body language wise Prabhas Shri Ram के अवतार में सूट नहीं हो रहे। अब जो उनके कट्टर फैंस है वो इस बात को अपोज कर सकते हैं, नो इश्यूज, बट ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, जिसके साथ साथ मुझे ये भी लगता है कि ना ही Hanuman जी और ना ही लक्ष्मण का कैरेक्टर उनके एक्टर्स पर सूट कर रहा था। दूसरा नेगेटिव पॉइंट काफी फेमस है, इसका VFX एंड CGI. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसका VFX और CGI हर एंगल से हर सीन में खराब ही है। VFX और CGI तो कल के फ्लैश Movie में भी थोड़ा बहुत इधर उधर था, बट यहां वो डायरेक्टली नजर आता है। CGI कैरेक्टर्स के एनिमेशन में जर्क दिखाई पड़ता है। तीसरा नेगेटिव पॉइंट है अननेसेसरी सीन्स। जो पहला फाइट सीन है जिसको एक्चुअली काफी ट्रोल किया गया था फर्स्ट टीजर के वक्त, उसकी रिक्वायरमेंट थी ही नहीं। उसका CGI हद से ज्यादा बेकार था एंड उस सीन को हटा देना चाहिए था। कुछ वर्ड्स भी आज के हिंदी वर्ड्स जैसे लग रहे थे, लाइक काम धंधा, मौत, बाप, लंका लगा देना। और कुछ डायलॉग्स काफी क्रिंज एंड छपरी फील होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की तो जलेगी भी तेरे बाप की। दूसरा सुनो, ये तेरे बुआ का बगीचा नहीं है जो हवा खाने चला आया। आई मीन सात हजार साल पहले या किसी भी डिवोशनल या माइथोलॉजिकल स्टोरी के लिए ऐसे डायलॉग्स। चौथा नेगेटिव पॉइंट है जबरदस्ती के चेंजेस। जटायु एक गिद्ध थे, ना कि गरुड़, और गिद्ध और गरुड़ में फर्क होता है। दूसरा जबरदस्ती का चेंज, Raavan के पुष्पक विमान को चमगादड़ में चेंज कर दिया। तीसरा जबरदस्ती का चेंज, Shree ram की मूछे और Raavan का मॉडर्न हेयर स्टाइल। और ऊपर से पता नहीं क्यों इन्होंने Raavan को रेगुलर फॉर्म में नहीं, थोड़ा लार्जर साइज में दिखाया गया है, जो सच में अननेसेसरी था। और इससे भी ज्यादा निगेटिव पॉइंट्स है, पर सच कहूं तो इन निगेटिव पॉइंट्स से common audience and family audience को शायद ही फर्क पड़ेगा, क्योंकि Ramayana की कहानी हर किसी के दिलों में बसती है, जिसकी वजह से सारे शोज हाउसफुल जा रहे हैं। सो जो भी इस फिल्म के अपोज में है या सिर्फ और सिर्फ हेट ही फैला रहे हैं, उनको पब्लिक दिखा रही है ठेंगा और अपना एंटरटेनमेंट आराम से कर रही है। बट मेरे हिसाब से इसे बड़े पर्दे पर एक बार जरूर देखा जा सकता है, स्पेशली बच्चों को शायद ज्यादा मजा आए। इस फिल्म के डायरेक्शन, सिनेमेटोग्राफी और Music के चलते मैं दूंगा इस फिल्म को 2.5 स्टार्स, जहां इसके कास्टिंग, अननेसेसरी सीन्स और CGI के लिए 2.5 स्टार्स आराम से काटे जा सकते हैं। बाकी आपकी राय मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।